कपड़ों के दो व्यापारी थे, एक था सुखीराम, दूसरा दुखीराम। दोनों ने एक ही बाजार में अगल बगल दुकान खोली। दोनों की शुरुआत एक जैसी हुई, लेकिन साल बीतते बीतते सुखीराम की दुकान पर ग्राहकों का मेला लगने लगा और दुखीराम की दुकान में मक्खियां मारने की नौबत आ गई। दुखीराम परेशान हो गए।
कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या करें, दुकान कैसे चलाएं, ग्राहकों को कैसे लुभाएं। तभी भाग्य से एक परिचित के माध्यम से उनकी मुलाकात शहर के सबसे कामयाब कपड़ा व्यापारी सेठ किरोड़ीमल जी से हो गई। उनसे मिलने के बाद दुखीराम के चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई। वे खुशी खुशी घर गए और अगले दिन से कुछ ऐसा करने लगे कि साल बीतते बीतते उनकी बिक्री सुखीराम जी की तुलना में डबल हो गई। तो सवाल उठता है कि सेठ किरोड़ीमल ने दुखीराम जी को ऐसे कौन सी टिप्स दी कि उनका धंधा चल पड़ा। नमस्कार दोस्तों, मैं अजय अजमेरा, Ajmera Fashion Surat से एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ajmera fashion में। तो दोस्तों आइए जानते हैं इस वीडियो में उन टिप्स के बारे में। नंबर एक, जैसे घर में अतिथि का वैसे ही दुकान में कस्टमर का स्वागत करना चाहिए, सम्मान करना चाहिए। एक दुकानदार होने के नाते आपके मन में ग्राहक के प्रति सम्मान का भाव होना चाहिए। ये समझिए कि जैसे घर में अतिथि भगवान के समान है, वैसे ही दुकान में ग्राहक भी एक राजा के समान है। अब सोचिए, जब राजा साहब या रानी साहिबा दुकान में आएंगे तब आप अपने मोबाइल में बिजी रहेंगे या उनकी सेवा में प्रस्तुत हो जाएंगे, खुद बैठे रहेंगे या उनको बैठाएंगे, उन पर ध्यान देंगे या अपना बही खाता लेकर बैठ जाएंगे। सिर्फ दुकान में कस्टमर इज किंग का स्टिकर लगा देने से कुछ नहीं होता है दोस्तों, आपको उसे एज ए किंग फील कराना होता है। नंबर दो, अपनी दुकान को चमका कर रखिए और खुद भी चमकिए। जब आप रेस्टोरेंट में जाते हैं और टेबल गंदी होती है तो आप वेटर को बुलाकर उसे क्लीन करने को कहते हैं ना, क्योंकि कोई भी साफ सुथरी जगह पर ही बैठकर खाना खाना चाहता है। इसी तरह लोग वेल मैनेज्ड और साफ सुथरी दुकानों से खरीदारी करना पसंद करते हैं। इसलिए अपनी दुकान को चमका कर रखिए और खुद भी चमकिए। आप कपड़ों के business में हैं, ये business अच्छे साफ सुथरे कपड़े पहनकर ही किया जाना चाहिए। इसी तरह दुकान के बाहर लगा हुआ आपका बोर्ड दुकान का चेहरा होता है, उसे भी चमचमा के रखिए दोस्तों। Ajmera Fashion की बात करें तो तमाम चीजों के बीच सूरत में हमारे पास आने वाले व्यापारी भाई बहन इस बात से भी काफी प्रभावित होते हैं कि हम अपने सेक्टर में हर चीज बहुत ही सिस्टमेटिक ढंग से रखते हैं, जिससे वे कम समय में आसानी से अपने पसंद की चीज देख और चुन पाते हैं। दोस्तों, सेठ किरोड़ीमल की ये सलाह अगर पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने business को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए अब जानते हैं सेठ जी की अगली सलाह। नंबर तीन, लेटेस्ट फैशन ट्रेंड्स को समझिए। kapdo ka business फैशन ट्रेंड से काफी प्रभावित होता है, इसलिए आपको अपने एरिया के लेटेस्ट फैशन की जानकारी होनी चाहिए और उसी के अनुसार आपको माल मंगवाना चाहिए। कई बार नॉर्थ के दुकानदार साउथ में चलने वाले कपड़े स्टॉक कर लेते हैं और नॉर्थ वाले साउथ में ट्रेंडिंग आइटम परचेज कर लेते हैं। ऐसा करने से उनका माल बिकना मुश्किल हो जाता है दोस्तों, और उन्हें नुकसान उठाना पड़ता है। तो सवाल उठता है कि लेटेस्ट फैशन ट्रेंड्स की जानकारी कहां से मिलेगी। थोड़ा अलर्ट रहने पर यह आपको टीवी सीरीज में, सिनेमा में, अपने आसपास के बाजारों में, आपके कंपटीटर की दुकान में ये चीज दिख जाएगी आपको। वैसे अगर आप Ajmera Fashion से जुड़े हैं तो आपको इस बात की चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारी फैशन डिजाइनर्स की एक डेडिकेटेड टीम बस इसी चीज को समझने और उसी के अनुसार कपड़े डिजाइन करने में लगी रहती है। यही कारण है कि अक्सर व्यापारी बंधु हमें फीडबैक देते हैं कि हमारा माल तेजी से बिक जाता है। नंबर चार, बड़ी कंपनियों को फॉलो करिए, जैसे रिलायंस ट्रेंड्स, पेंटालून, डब्लू, बीबा, मैक्स। उन कंपनियों के स्टोर्स में जब आप जाएंगे तो अक्सर पाएंगे कि इनके यहाँ कोई ना कोई स्कीम चल रही है। कपड़े खरीदने पर कूपन से लेकर कुकर तक बहुत कुछ दिया जा रहा है। आप भी अपनी दुकान में स्कीम लॉन्च करिए। इसके अलावा ये कंपनियां अपने सभी ग्राहकों को एक डेटाबेस बनाकर रखती है, जिसमें उनका नाम, मोबाइल नंबर, बर्थडे, एनिवर्सरी जैसी जानकारियां होती है। आप अपने मोबाइल या कंप्यूटर पर ऐसा कर सकते हैं और समय-समय पर ग्राहकों से संपर्क कर अपने नए स्टॉक की जानकारी दे सकते हैं। दोस्तों, क्या आप अपनी दुकान में ऐसा कुछ करते हैं? यदि हाँ, तो वीडियो को पॉज करिए और कमेंट में लिखकर हमें इस बारे में जरूर बताइए। अब देखते हैं दुखी राम जी को दी हुई अगली सलाह। नंबर पांच, एडवर्टाइजमेंट करिए। दोस्तों, बहुत से दुकानदार एडवर्टाइजमेंट करने को बेकार का खर्चा मानते हैं। उन्हें याद भी नहीं रहता कि लास्ट टाइम उन्होंने कब अपनी दुकान की एडवर्टाइजमेंट की थी। नए ग्राहकों को लाने के लिए और पुराने ग्राहकों को बनाए रखने के लिए एडवर्टाइजमेंट बहुत जरूरी। पंपलेट बंटवाने से लेकर होर्डिंग लगवाने तक और अखबार में एड देने से लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट करने तक आपको एडवर्टाइजमेंट करने के कई सस्ते महंगे विकल्प मिल जाएंगे। अपने बजट के अनुसार आपको इसका उपयोग करना चाहिए। Ajmera Fashion से जुड़े कई व्यापारी मात्र दो से तीन हजार रुपए महीना देकर हर रोज अपने Instagram और Facebook पेज पर कुछ न कुछ पोस्ट कराते रहते हैं और अपने ग्राहकों की नजर में बने रहते हैं। इन एड्स की वजह से उनकी बिक्री में पंद्रह से बीस परसेंट का इजाफा हुआ है। नंबर छह, कस्टमर रिव्यू जरूर लीजिए। दोस्तों, लोग तब कोई चीज आसानी से खरीद लेते हैं जब वे देखते हैं कि अन्य लोग भी उसे खरीद रहे हैं और उससे संतुष्ट हैं। आप भी अपने संतुष्ट ग्राहकों के शॉर्ट्स और रील बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर सकते हैं या एक पोस्टर बनवाकर उनकी कही गई बातें अपनी दुकान में लगा सकते हैं। इससे आपके ग्राहक इन्फ्लुएंस होंगे, बस इतना ध्यान रहे कि फीडबैक जेन्युइन होना चाहिए और इसे डालने से पहले अपने ग्राहक की इजाजत जरूर ले लें। नंबर सात, अपने खर्च कम करिए और बचे हुए पैसों का एक हिस्सा ग्राहकों पर खर्च करिए। दुकान में तमाम तरह के खर्च होते हैं, बिजली पानी से लेकर स्टॉक खरीदने और शॉपिंग बैग्स तक। हर लेवल पर जहां भी आप क्वालिटी से कंप्रोमाइज किए बिना पैसे बचा पाएं, बचाइए। इसका सबसे आसान तरीका है कि आप जो माल मंगाते हैं उसे किसी होलसेलर से लेने की जगह सीधा मैन्युफैक्चरर से खरीदें। ऐसा करने से आप काफी पैसे बचा सकते हैं, जिससे आप अपने business को ग्रो करने में लगा सकते हैं। Ajmera Fashion surat का एक ऐसा ब्रांड है जहां आपको सीधा फैक्ट्री रेट पर कपड़ा मिल जाता है और आपको किसी मिडलमैन, ट्रेडर या होलसेलर को किसी तरह का मार्जिन नहीं देना पड़ता है। दोस्तों, आप Ajmera Fashion या अपने भरोसे के किसी भी मैन्युफैक्चरर से ही माल खरीदें, इससे आपकी काफी बचत होगी और बचे हुए पैसों को आप कूपन या कुकर <laughs> जहां भी एडवर्टाइजमेंट करना चाहते हैं वहां करके कहीं भी लगाकर अपनी दुकान में कस्टमर का फुटफॉल बढ़ा सकते हैं। और अब अंत में सेठ किरोड़ीमल की दुखीराम को दी हुई आखिरी और सबसे जरूरी सलाह, तो आठवें नंबर की सलाह है, अंदर से बदलिए तभी बाहर भी बदलाव दिखेगा। मतलब आप बाहर से चाहे जितना टिप टॉप बन जाए, लेकिन अगर आपके अंदर पैदा होने वाले विचार नकारात्मक हैं तो ये आपको कभी भी आगे नहीं बढ़ने देंगे। सकारात्मक या पॉजिटिव विचारों के लिए क्या करें? अपनी थॉट्स पर नजर रखें। जैसे ही मन में विचार आए कि आज ग्राहक नहीं आ रहे हैं, इसे बदल कर ये सोचें कि आज का दिन अच्छा है, आज खूब ग्राहक आएंगे और बिक्री बहुत अच्छी होगी। और आप बाहरी दुनिया में जो कुछ भी देखते हैं वो कहीं ना कहीं आपकी अंदरूनी दुनिया का प्रतिबिंब होता है। यानी अगर हमें अपने बाहरी दुनिया को बेहतर करना है तो हमें खुद को अंदर से ही भी बदलना होगा। तो दोस्तों, ये थी वो सलाह जिन्हें वास्तविकता में अपना कर दुखीराम जी सुखीराम से भी आगे निकल गए। अगर आपको भी अपने कपड़ों के business को आगे बढ़ाना है और अपनी कपड़ों की दुकान में कस्टमर बढ़ाने हैं तो इन पर जरूर अमल कीजिएगा। आपने वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए मैं तहे दिल से आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। हमारी बातें आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और लगातार ऐसे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।